आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
न्यू लॉयर्स कॉलोनी पानी की टंकी के पास कई महीने से टूटी पड़ी सीवर की लाइन दुरुस्त नहीं कराई गई है, जिससे चारों तरफ गंदगी गंदगी दिखाई दे रही है। लोगों का कहना है कि अगर समस्या का समाधान नहीं हुआ तो आंदोलन किया जाएगा। न्यू लॉयर्स कॉलोनी पानी की टंकी के पास सीवर लाइन टूटने से गंदगी फैल रही है। रालोद नेता नरेंद्र बघेल का कहना है कि सीवर लाइन को टूटे कई माह बीत गए हैं। इसकी शिकायत नगर निगम में भी कई बार की जा चुकी है, लेकिन सीवर लाइन को ठीक नहीं किया गया है। सड़कों पर पानी फैल रहा है, गंदगी से बीमारी फैलने का अंदेशा बना हुआ है। Coronavirus से बचने के लिए प्रशासन हर प्रकार के इंतजाम कर रहा है, लेकिन नगर निगम इस तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा है।
यहाँ हो कि इस समय कोरोना में आदमी साफ सफाई से रहता है, यहाँ बिल्कुल मतलब मच्छर हो गए हैं, बुरी बास मारती है, लेटे मारते रहते हैं। इसलिए यहाँ इस कॉलोनी बुरी तरह परेशान है और यहाँ पर कोई भी काम नहीं है। साफ नगर निगम में कई बार शिकायत कर दी है। यहाँ एक दो बार मशीन भी बुलवाई गई, लेकिन मशीन वाले कुछ करके ही नहीं गए। और नगर निगम में मैंने कई बार यहाँ शिकायत कर दी है, लेकिन अभी तक यहाँ कोई ठीक तरीके से नहीं है। और यहाँ बीमारी भी पैदा हो रही है और इस समय हर आदमी अपने घर में है, बाहर ज़रा थोड़ा काम के लिए निकलता है तो यहाँ बास मारती है। इसलिए इस कॉलोनी का जो हाल बेहाल है, इस गड्ढे से इस सफाई ठीक से नहीं है।
न्यू लॉयर्स कॉलोनी में सीवर लाइन टूटने की शिकायत पर महापौर नवीन जैन ने जल्द ठीक कराने का आश्वासन दिया था, लेकिन कई माह बीतने के बाद भी हालात जस के तस बने हुए हैं। सीवर लाइन का गंदा पानी सड़कों पर बह रहा है, इससे लोगों को आने जाने में परेशानी हो रही है। इसके साथ ही दुर्गंध से क्षेत्रीय लोग भी परेशान हैं।
यहाँ पर ये नाले टाइम टूट गई है, अपने आप ही सोते हैं, बहुत लंबे पुराने टाइम की लाइन पड़ी हुई है। ये जगह जगह हो गया और ऊपर हो गए और ये इसको सही तरीके से इसका न सफाई की गई है जगह जगह पर, न काम हुआ है, इसलिए ये जो है ऊपर हो गई, इसकी लाइन ऑटोमेटिकली अपने आप टूट रही है।
अगर ये ठीक नहीं हुई तो आप क्या कॉलोनी वासी क्या?
ये नहीं हो तो कोरोना कोरोना ख़त्म होने के बाद हम लोग इस पर आंदोलन भी करेंगे और अभी हम बात करेंगे। जब तक कोरोना है तब तक हम लोग कॉलोनी में, इसलिए हम लोग यहाँ शांत हैं।
रालोद नेता नरेंद्र बघेल का कहना है कि नगर निगम ने सिविल लाइन को ठीक नहीं कराया है। लॉकडाउन के चलते लोग घरों में कैद हैं। लॉकडाउन के बाद सीवर लाइन को लेकर आंदोलन किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी प्रशासन की होगी। Umesh Sharma, C news, Agra.